हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, LDC exam, सीईटी एग्जाम, छात्रावास अधीक्षक एग्जाम के लिए मैथमेटिक्स और साइंस की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं। मैथमेटिक्स के अंतर्गत हमने अभी तक पांच यूनिट कर ली है। वो सभी यूनिट हमारे यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट के अंदर टॉपिक वाइज और एकदम सिस्टमेटिकली अवेलेबल है। इसी प्रकार से आप विज्ञान के अंतर्गत देखेंगे तो पूरा का पूरा कोर्स जो है आपको अवेलेबल करवा दिया गया है, वो भी प्लेलिस्ट के अंदर अवेलेबल है। टॉपिक वाइज आप उसमें आराम से पढ़ सकते हैं। लास्ट टॉपिक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी उसके अंतर्गत चल रहा है। हम गणित के अंदर बात कर रहे थे हमारे सेवंथ यूनिट की, और सेवंथ यूनिट है हमारी स्टैटिक्स और मैथमेटिक्स का मिक्स भाग है, जिसके अंतर्गत हम लोगों ने आंकड़ों का चित्रों के द्वारा निरूपण किस प्रकार से कर सकते हैं उसके बारे में बात करी थी। उसके बाद में अपन बात कर रहे थे केंद्र प्रवृत्ति के मापों की, और केंद्र प्रवृत्ति के मापों में मैंने आपको बताया था तीन चीजों के बारे में आपको पढ़ना है, माध्य, बहुलक और माध्यक, जिसके अंतर्गत माध्य आप किस प्रकार से ज्ञात करेंगे, या माध्य को ही जो है अंकगणित माध्य भी कहा जाता है, समांतर माध्य भी कहा जाता है, औसत भी कहा जाता है। ये बात मैंने आपको बता दी थी। जो माध्य टॉपिक है उसी के अंतर्गत अब जो मैं आपको है तीन चार अलग अलग प्रकार के क्वेश्चंस करवाऊंगा, और उन क्वेश्चंस के माध्यम से ही आपको ये समझ में आ जाएगा कि किस प्रकार का क्वेश्चन आएगा तो कैसे सॉल्व करना है। ठीक है, अगर हम इसको थ्योरेटिकली करने जाएंगे तो बहुत ज्यादा समय लगेगा और जिसका कोई औचित्य नहीं है, क्योंकि एग्जाम में आपके जो क्वेश्चंस आने वाला है उसका फिक्स पैटर्न है अभी तक, है ना। अभी तक कहीं पर भी जो है टफ क्वेश्चन कोई आया है नहीं, या अलग प्रकार के जो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं वैसे क्वेश्चन नहीं पूछे हैं। ये केवल बेसिक जानकारी पर आधारित क्वेश्चन पूछ रहे हैं। जैसे कि देखिए, आप एक क्वेश्चन लिखेंगे, इस प्रकार का क्वेश्चन माध्यक में पूछा गया है, तो इस बार हो सकता है माध्यिका अपने माध्यक में पूछा है तो हो सकता है माध्य में पूछ ले। तो क्या लिखेंगे कि निम्न बारंबारता, निम्न बारंबारता बंटन से, निम्न बारंबारता बंटन से माध्य की गणना ज्ञात कीजिए, या माध्य की गणना कीजिए, माध्य की गणना कीजिए। ठीक है, अब इसके अंदर देखिए किस प्रकार से आंकड़ों को दिया गया है, वो एक अच्छा सा जो है आपके सामने कंफ्यूजेबल कर सकता है आपको। अब आंकड़े जो दिए गए बेसिकली वो आंकड़े जो है यहाँ पर इस प्रकार से, थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी लाइन है लेकिन अपने को लाइन से कोई मतलब नहीं है। ठीक है, मान लीजिए कि ये लाइन सीधी ही है। आपको क्या दिया गया है, आंकड़े जो है वो इस प्रकार से टेबल बनाकर दिए गए हैं। तो क्या होता है, कई बार जब इस प्रकार की टेबल दिखती है, बड़ा क्वेश्चन दिखते ही हम उस क्वेश्चन को छोड़ने की सोच लेते हैं।
यहां पर आपको दे रखे हैं प्राप्तांक और यहां पर है आवृत्ति। ठीक है, आवृत्ति का मतलब है फ्रीक्वेंसी। ये क्या होती है अभी मैं बताऊंगा, क्लियर। अब देखिए आंकड़े लिख लीजिए आप, मान लीजिए तीन पंद्रह, मतलब तीन नंबर पंद्रह बच्चों के आए, ठीक है, बीस नंबर पांच बच्चों के आ गए, दस नंबर दस बच्चों के आ गए, पंद्रह नंबर चार बच्चों के आ गए, तेरह नंबर पांच बच्चों के आ गए, सोलह नंबर पांच के आ गए, दस नंबर तीन जनों के आ गए और नौ नंबर दस जनों के आ गए। इस प्रकार से कुछ टेबल जो है आपको दी गई है। अब ये टेबल कैसे आपको कंफ्यूज करेगी और कैसे आप गलत कर सकते हैं वो थोड़ा सा मैं बता देता हूं। ये जो है आपको कहा गया है कि आपके पास में ये एक बारंबारता बंटन है, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है, जिसमें आपको प्राप्तांक यानी कि नंबर आपके दे रखे हैं और आवृत्ति का मतलब है कि तीन नंबर कितनी बार आए हैं, यानी कि तीन नंबर क्लास के अंदर कितने बच्चों के आए हैं, ठीक है, बीस नंबर कितनों के आए, दस कितनों के आए, पंद्रह, चौदह, तेरह, सोलह, दस, नौ, जितने जितने नंबर आ सकते थे वो कितने कितने स्टूडेंट के आए हैं उसे कहते हैं आवृत्ति। तो यहां पर देखिए जब इस प्रकार का आपके पास में एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो आप किस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन का माध्य ज्ञात करेंगे। तो ऐसे क्वेश्चन के अंदर माध्य ज्ञात करने का तरीका होता है, आप क्या करेंगे कि यहां पर देखिए माध्य का फॉर्मूला था कि योग बटे संख्या, आंकड़ों का योग बटे संख्या, ठीक है। तो अब यहां पर देखिए तीन बच्चे ऐसे, सॉरी तीन नंबर लाने वाले पंद्रह बच्चे हैं। कितने बच्चे हैं? पंद्रह बच्चे। तो आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा, तो जब हमें यहां पर देखो क्या बोला है, माध्य की गणना करनी है, तो माध्य की गणना के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि नंबर और आवृत्ति का गुणा करके, इन दोनों का गुणा करके जो संख्या आएगी उन सभी का योग करना होगा और फिर उसके अंदर भाग अपन किसका देंगे, तो ये कुल आवृत्ति कितनी है इसका भाग दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि यहां पर जो आपके देखो योग आएगा वो तो किसका आएगा, इस प्राप्तांक और गुण आवृत्ति का गुणा करने पर, जैसे पंद्रह तिया पैंतालीस, सौ, सौ, साठ, पैंसठ, ऐसे इन सबको जोड़ेंगे, जो संख्या आएगी वो आएगा योग, और जो आपके आंकड़ों की संख्या है वो आएगी इन आवृत्तियों का योग, यानी पंद्रह, पांच, दस, चार, पांच, पांच, तीन, दस, इनको जोड़ के। समझ में आ गई बात? तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले देखिए आवृत्ति जो होती है वो होती है आपके एफ से रिप्रेजेंट, ठीक है। और जो आपके प्राप्तांक है या जो भी है ना, आवृत्ति के अलावा कुछ न कुछ एक दे ही रखा होगा, प्राप्तांक होंगे, फैक्ट्री के नंबर होंगे, आपके एज होगी, उसको अपन क्या कहते हैं, एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। सबसे पहले अपन क्या करेंगे, समीशन ऑफ एफ एक्स निकालेंगे। समीशन ऑफ एफ एक्स का मतलब क्या हुआ कि आप एफ और एक्स का गुणा करिए और उनका योग लिखते जाएंगे। तो पंद्रह इंटू तीन पैंतालीस प्लस बीस इंटू पांच सौ, दस इंटू दस सौ, पंद्रह इंटू चार साठ, तेरह इंटू पांच पैंसठ, सोलह इंटू पांच अस्सी, ठीक है, दस इंटू तीन तीस और नौ इंटू दस नब्बे। इनका आप योग करो, कितना आ रहा है ये, तो देखिए सौ। अब मैंने पहले ही बताया था ऐसी ऐसी दो संख्याओं को जल्दी जोड़ो जो पेयर्स बना रही हो। तो देखिए सौ और पैंतालीस एक सौ पांच, क्लियर। फिर इस सौ को एज it रखो, ये कितना हो गया एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो एक सौ पांच और एक सौ पच्चीस कितना हो जाएगा, तो एक सौ पांच जो है तो वो पांच इसको दे दो, एक सौ तीस हो जाएगा, और सौ और ये सौ तो कितना हो जाएगा, देखो सौ, ठीक है। तो देखिए कितना हो जाएगा, एक सौ, ये पैंतालीस हो रहा था, पांच इसको दे दिया तो ये एक सौ तीस हो गया, एक सौ तीस और एक सौ चालीस दो सौ सत्तर और सौ कितना हो गया तीन सौ सत्तर, ये इजीली जुड़ गया। फिर प्लस इधर कितना है देखो अस्सी और नब्बे एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर और तीस कितना होता है, तो एक सौ सत्तर और तीस कितना हो जाएगा भाई बताइए। अरे भाई एक सौ सत्तर और तीस दो सौ होता, ये कितना आ जाएगा दो सौ। तो योग आपके पास में कितना आ रहा है पांच सौ सत्तर, ठीक है, ये आ गया योग। अब हमें क्या करना पड़ेगा, summation of frequency find out करना पड़ेगा, यानी आंकड़ों की जो संख्या आएगी वो कैसे आएगी, तो ये जो आवृत्ति आ रही है इनके योग करने पर। तो अब देखो पंद्रह और पांच बीस, बीस और दस तीस, ठीक है, तो ये लो तीस लिख दिया। फिर आगे देखो चार और पांच, पांच और पांच दस, चौदह, चौदह और तीन, चौदह और तीन सत्रह, सत्रह और दस सैंतीस, तो थर्टी सेवन कितना आ गया, यह आ गया सिक्सटी सेवन। तो जो माध्य निकल करके आएगा यानी मीन निकल करके जो आएगा वो क्या आएगा, तो पांच सौ सत्तर डिवाइड सिक्सटी सेवन, ठीक है। अब आप जो है अपनी इच्छा के अनुसार आगे कैलकुलेशन देखो, ये थोड़ा सा जो है सिक्सटी सेवन का डिवाइड करोगे तो डिफिकल्ट आ रहा है, लेकिन आपके एग्जाम के अंदर ऐसी कैलकुलेशन नहीं आती है, बहुत आसान आता है, या फिर ऑप्शन में जो है वहां दिख जाता है। जैसे यहाँ देखेंगे तो देखो छह नंबर चौपन, ठीक है, तो पांच सौ चालीस हो रहा है, और सात नंबर तिरसठ होता है तो ऊपर चला जाएगा, आठ पॉइंट कुछ आंसर आएगा इसका। लो ये फिक्स हो गया, कितना आएगा आठ पॉइंट समथिंग इसका आंसर आएगा। तो जहां भी ऑप्शन आठ पॉइंट अपने को दिखेगा वो ठीक कर देना, क्योंकि नौ बार करने पर क्या हो रहा है, बड़ी संख्या आ रही है, तो ऑब्वियसली बात है आठ बार करेंगे, ठीक है। समझ में आ गई बात? बस, तो ये यहाँ पर आंसर आ गया। तो इस प्रकार से जब आपके पास ऐसी टेबल दे रखी हो तो आप क्या करें, एक आवृत्ति और जो भी आपके प्राप्तांक वगैरह जो दे रखा है उनका गुणा करके, उनका योग करके और फिर फ्रीक्वेंसी का योग करके अपन डिवाइड करते हैं। नोट डाउन करिए, आगे बात करते हैं फिर अपने जल्दी से लिख लिया। देखो अब एक अगला क्वेश्चन और कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन जो है थोड़ा सा और अलग करते हैं। उसके अंदर मान लेते हैं कि जो हमारे पास में प्राप्तांक है वो एक रेंज के अंदर दिए होंगे, कि जीरो से लेकर दस, फिर दस से लेकर बीस, बीस से लेकर तीस, इस प्रकार के। हालांकि इतना ज्यादा डीप में नहीं पूछा है, लेकिन एक एक क्वेश्चन करवा देता हूं तो अगर एग्जाम में आ जाए तो आप कर पाएंगे, ठीक है। चलो तो लिखेंगे, देखिए ये अपना पांचवें नंबर का क्वेश्चन है और क्वेश्चन क्या कह रहा है, वही, ठीक है, हेडिंग वही है, निम्न बारंबारता बंटन का माध्य ज्ञात कीजिए। क्लियर, हेडिंग वो की वही है क्वेश्चन की। मैं सीधे क्वेश्चन लिख रहा हूं और प्राप्तांक वाली जो टेबल है वो बना रहा हूं। टेबल कैसे आएगी वो देख लो। मेन इसके अंदर यहाँ पर भी टेबल का रोल है, ये देखिएगा। देखिए तो इधर इधर क्या आएगा, प्राप्तांक यानी कि नंबर, ठीक है, और इधर क्या आएगा तो छात्रों की संख्या यानी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। क्लियर, ये जो है इस प्रकार का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अब मान लीजिए इसके अंदर अपन तीन चार ही डाटा लेंगे, ज्यादा लंबा ये क्वेश्चन नहीं आएगा। देखो जीरो से लेकर दस नंबर, फिर दस से लेकर बीस नंबर और बीस से लेकर तीस नंबर और तीस से लेकर चालीस नंबर, ठीक है। छात्रों की संख्या है मान लो जीरो से लेकर दस नंबर लाने वाले पांच, दस से लेकर बीस नंबर लाने वाले आठ, बीस से लेकर तीस नंबर लाने वाले बीस और तीस से लेकर चालीस नंबर लाने वाले हैं चौदह जने, ठीक है। ये हमारे पास में क्या आ गया, एक क्वेश्चन आ गया। मतलब इसमें देखो आंकड़े कैसे दे दिए, जो प्राप्तांक है वो एक फिक्स नंबर नहीं दे करके रेंज दे दी कि जीरो से लेकर दस नंबर के बीच में जो नंबर लाए हैं वो पांच जनों ने लाए हैं, दस से लेकर बीस नंबर जो लाए हैं वो आठ जनों ने। अब आठ जने जो है ऐसा नहीं है कि किसी के दस ही होंगे या बीस ही होंगे, उनके किसी के ग्यारह आ गए, किसी के बारह आ गए, तेरह आ गए, चौदह आ गए, पंद्रह आ गए, सोलह आ गए, वो सभी आठ जो स्टूडेंट है वो दस से लेकर बीस नंबर में आ गए। फिर बीस से लेकर तीस में बीस जने, तीस से लेकर चालीस में चौदह जने। जब ऐसा क्वेश्चन अपने पास आ जाएगा तो सबसे पहले हल करने के लिए आपको इसमें क्या करना है, तो आपको जो ये वर्ग है यहाँ पर देखो ये वर्ग है, इसको क्या कहते हैं अपन, वर्ग कहते हैं, है ना। ये जो रेंज चलती है ना इसको कहा जाता है वर्ग, ठीक। इस वर्ग का आप क्या करोगे, मध्य बिंदु ज्ञात करोगे। तो आप लिखेंगे वर्ग का मध्य बिंदु।
वर्ग का मध्य बिंदु यानी मिडल पॉइंट ऑफ इंटरवल। ठीक है, ये जो इंटरवल है इसका मध्य बिंदु ज्ञात करेंगे। और वो कैसे ज्ञात होता है, तो वो ज्ञात होता है निम्न सीमा प्लस उच्च सीमा। क्या? निम्न सीमा प्लस उच्च सीमा डिवाइड टू करते हैं। अब देखो अपने पास में जैसे कि उच्च सीमा और निम्न सीमा को आप जोड़ेंगे और क्या करेंगे, दो का भाग दे देंगे, और हर के लिए अलग अलग मध्य बिंदु होगा। भाई ये एक वर्ग है तो जीरो और दस, तो दस के अंदर दो का भाग पांच आएगा। इधर इस वर्ग के लिए दस और बीस तीस, तीस में दो का भाग पंद्रह आएगा। इधर बीस और तीस पचास, पचास में दो का भाग पच्चीस आएगा। तीस और चालीस सत्तर, सत्तर में दो का भाग पैंतीस आएगा। समझ में आ गई बात? तो निम्न और उच्च सीमा में दो का भाग देकर के अपन अलग अलग वर्ग के जो है आप क्या निकाल लोगे, मध्य बिंदु ज्ञात कर लोगे। अब देखिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले यहां पर मध्य बिंदु लिख लेते हैं। क्या लिख रहे हैं, मध्य बिंदु। अब मध्य बिंदु क्या आएंगे, तो मध्य बिंदु आपके जो जो आ रहे हैं वो लिख लो। पहले पांच, फिर पंद्रह, फिर पच्चीस और फिर पैंतीस। ठीक है, इसकी भी एक टेबल ही बना लो इस प्रकार से ताकि आपको कंफ्यूजन नहीं हो। क्लियर? ये लो, ये देखिएगा आप, ये मध्य बिंदु आ गए, ये इधर, ये, ये और ये। अब क्या करोगे, तो जैसे ही अपन ने मध्य बिंदु निकाल लिए उसके बाद में अब यहां पर आपको क्या करना है, जो फ्रीक्वेंसी होती है उसका गुणा इस मिडल पॉइंट से करना है। यानी जो ये छात्रों की संख्या है, इस छात्रों की संख्या का गुणा आप किससे करोगे, इस मध्य बिंदुओं से। तो पांच इंटू पांच, भाई ये क्या है, फ्रीक्वेंसी है, एफ मैंने लिख दिया ताकि आपको क्लियर हो जाए। और एमपी का मतलब है मिडल पॉइंट, ठीक है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं। अब पांच इंटू पांच कितना होता है, पच्चीस। पंद्रह इंटू अठारह कितना होता है, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, ठीक है। पच्चीस इंटू बीस तो पांच सौ, और पैंतीस इंटू चौदह तो कितना हो जाएगा, तो पैंतीस इंटू चौदह करोगे तो कितना आ जाएगा भाई, पैंतीस इंटू चौदह का मतलब है आपके पैंतीस से तीन सौ पचास और पैंतीस चौक कितना हो जाएगा, तो एक सौ चालीस, एक सौ चालीस और तीन सौ पचास, चार सौ नब्बे, कितना आएगा, चार सौ नब्बे। ये हमारे पास में आ गया। अब क्या, मध्य बिंदु, और ये आ गया एफ इंटू मिड पॉइंट। अब आपको क्या करना है कि इस सभी का, किसका, summation of F into mid point का, यानी जो ये ऊपर वाली रेंज है ना, ये वाली लाइन, इसका, इसका पच्चीस, एक सौ बीस, पांच सौ और चार सौ नब्बे का योग करना है। तो जैसे ही आप योग करेंगे तो देखो कितना आ रहा है, सीधे सीधे डायरेक्ट कर लेते हैं अब। 500 और 120 620 हो जाएगा। 620 और यहाँ पर कितना है 490, तो 90 को एक बार भूल जाओ, 400 अगर जोड़ें तो 400 और 620 होता है 1020। 1020 के अंदर जो है आप इस 90 में से केवल 80 जोड़ दो, कितना हो जाएगा 1100। 1100 और 10 बचे थे वो 1110, 1110 और 25 कितना हो जाएगा 1135। तो ये जोड़ना तो आपको आता ही होगा। तो समीशन ऑफ एफ इंटू जो एमपी है वो कितना आ गया 1135 आ गया। ये 1135 आया और अब वापस से क्या करोगे, समीशन ऑफ एफ निकालोगे, जो फ्रीक्वेंसी है उसका योग करोगे। फ्रीक्वेंसी का योग यानी कि आपको ये जोड़ना है, तो 5 और 8 13, 13 और ये कितना हो जाएगा 34, तो 34 और 13 कितना हो जाएगा, तो 34 और 3 37, 37 और 10 47, कितना आ जाएगा 47। तो अपने पास समीशन ऑफ एफ आ गया 47 और summation of F into MP जो आ रहा है वो 1135 आ रहा है। अब आपको क्या करना है, माध्य निकालना है, तो ये लिख लो इधर माध्य, ठीक है। माध्य को आप x के ऊपर बार लगा करके भी प्रदर्शित कर सकते हो, क्या x और x के ऊपर बार लगा दो यानी लाइन खींच दो, ठीक है। तो माध्य क्या हो जाएगा 1135 डिवाइड बाय 47। तो जैसे ही आप 47 से डिवाइड करेंगे तो देखो चार तिया 120 होता है, तो तीन बार तो जाएगा नहीं, दो बार भाग जाएगा, फिर दो से आगे जो भी डिवाइड हो रहा है वो कर लेना आप, ठीक है। एग्जैक्ट डाटा मैं आपको यहाँ पर नहीं सॉल्व करवा रहा हूँ। तो 1135 में आप 47 का भाग दोगे तो आपका आंसर जो भी है वो निकल करके आ जाएगा। क्लियर? वैसे मैंने आपको हिंट दे दिया टू और फिर कुछ पॉइंट में आंसर आ रहा होगा, मतलब कि 25 26 के आसपास कुछ आंसर इसका होगा। तो आपको जो आंकड़े हैं वो अलग अलग प्रकार से दिए जा सकते हैं। मैंने आपको सबसे पहले बताया कि सिंपल जो है तीन चार आपको आंकड़े दे दिए होंगे, उस पर आधारित क्वेश्चन ldc में आया है। फिर दूसरा ये बताया, इस पर आधारित क्वेश्चन अभी तक नहीं आया है, ठीक है। और फिर ये लास्ट बताया, इस पर आधारित भी एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आया है, केवल आपको एक एक क्वेश्चन करवा दिया। अब मैं आपको वो क्वेश्चन ज्यादा करवाऊंगा जो आपके एग्जाम में आ चुके हैं। एक बार इसको नोट डाउन करिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और ये अगला क्वेश्चन जो है थोड़ा सा ट्विस्ट वाला क्वेश्चन है और ये आपके एग्जाम के अंदर आ चुका है। क्या क्वेश्चन था तो देखिए 2018 में एक क्वेश्चन आया था कि कुछ संख्याओं का माध्य आपको दे रखा है, ठीक है। जैसे लिखेंगे क्वेश्चन, तेरह संख्याओं का माध्य।
तेरह संख्याओं का माध्य चौबीस है। क्या है? तो तेरह संख्याएं थी अपने पास, उनका माध्य कितना है? चौबीस है। यदि प्रत्येक संख्या में, यदि प्रत्येक संख्या में तीन, कितना? प्रत्येक संख्या में तीन जोड़ दिए जाएं, तीन जोड़ दिए जाएं, ठीक है। तो प्रत्येक संख्या के अंदर अपन ने क्या कर लिया? तीन जोड़ दिए जाएं, तो नया माध्य क्या होगा? ठीक है, ये है अपना क्वेश्चन। और ऑप्शन देखिए, ऑप्शन पहला है इक्कीस, ऑप्शन बी है चौबीस ही रहेगा, ऑप्शन सी है सत्ताईस और ऑप्शन डी है पच्चीस। क्लियर? ये है अपने पास में क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो मैं आपको पहले ही बता दूं, मुझे पता चल गया है कि इसका आंसर होगा सत्ताईस। अब इसका आंसर सत्ताईस कैसे आया, आप भी ऐसे ही क्वेश्चन देखते ही कर पाएंगे, बस आप थोड़ा सा इसको जो है धैर्य के साथ में सुनिएगा। तो देखिए हमें क्या कहा गया है कि भैया तेरह संख्याओं का माध्य चौबीस है। अगर तेरह संख्याओं का माध्य चौबीस है तो हम ये कहेंगे कि भाई माध्य होता है योग बट्टे संख्या, और संख्या कितनी है? तेरह। ठीक है, तो योग बट्टे संख्या बराबर होता है माध्य, और माध्य कितना है? चौबीस। तो अब बताइए तेरह संख्याओं का जो योग आएगा वो कितना आएगा? चौबीस इंटू तेरह आएगा या नहीं? ठीक है, चौबीस इंटू क्या आएगा? तेरह आएगा। ये क्या आ गया? तेरह जो संख्याएं हैं उनका योग आ गया। अब आपको क्या बोला कि प्रत्येक संख्या में तीन जोड़ दिया गया। बताओ तेरह संख्याएं हैं अपने पास में, अब तेरह संख्याओं में अगर अपन ने तीन जोड़ा है, है ना, इसका मतलब क्या हुआ कि तीन प्लस तीन प्लस तीन, इसको तेरह बार लिखना है। कितनी बार लिखना है? तेरह बार। ठीक है, अब बताइए तेरह बार अगर अपन तीन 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 जोड़ेंगे तो क्या आएगा? तो सीधी सी बात है कि तेरह इंटू तीन कर लीजिए तो उनचालीस आ जाएगा। अल्टीमेटली क्या हुआ इसका मतलब कि हमने जो है इस योग के अंदर जो आपके तेरह संख्याओं का योग था उसके अंदर अपन ने और क्या ऐड किया है, तो तेरह बार तीन ऐड किया है, ठीक है। और तेरह बार तीन ऐड करने का मतलब है आपने उसके अंदर कितना जोड़ा, तो आपने उसमें जोड़ दिया उनचालीस, ठीक है। अब आप क्या करोगे, तो आप जो है इसका योग, अब जो योग आएगा भाई, नई तीन संख्याएं जोड़ने के बाद में जो नया योग आएगा, ये तो था तेरह संख्याओं का योग कितना, चौबीस इंटू तेरह, और तेरह जो है अपन ने क्या करा, तीन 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 और जोड़ दिए, तो तेरह तिया उनचालीस, ये उनचालीस और अब जुड़ गया, तो अब ये योग हो जाएगा। इस योग के अंदर भी अब क्या करना है, माध्य निकालने के लिए क्या करेंगे, नया माध्य निकालने के लिए संख्या का भाग देंगे। तो संख्या तो तेरह ही है, ऐसा थोड़ी है संख्या कम हो गई, तेरह संख्याओं में तीन तीन जोड़े हैं, तेरह की तेरह ही संख्याएं तो रखी है, इसका मतलब संख्याएं तो तेरह ही रहेगी। योग कितना हो गया था, चौबीस इंटू तेरह पहले था, अब तेरह इंटू तीन और जुड़ गया। अब आप देखिए सीधे सीधे आपको दिख रहा होगा कि ऊपर यहां भी तेरह है, यहां भी तेरह है, मैंने तेरह कॉमन ले लिया, तो क्या आ जाएगा चौबीस प्लस तीन, ठीक है, डिवाइड बाय क्या आ जाएगा तेरह। एक बात बताइए, तेरह से तेरह कट गया, क्या बचा चौबीस प्लस तीन, कितना आंसर सत्ताईस, कितना सत्ताईस। मैंने बोला था ना कि सत्ताईस ही आंसर आएगा, तो बताइए सत्ताईस आंसर आया या नहीं, ऑप्शन नंबर सी। तो अब आपको क्या एग्जाम के अंदर इतना लंबा प्रोसेस अपनाना है? नहीं मेरे प्यारे दोस्तों, आपको जो एग्जाम में करना है वो ये करना है कि ये बात याद रखनी है कि अगर किसी संख्याओं का माध्य जो है n है या x है और प्रत्येक संख्या में हमने a जोड़ दिया, तो जो नया माध्य होता है वो जो पहले माध्य था उसमें उस संख्या को जोड़ दीजिए। मतलब पहले देखो माध्य कितना था चौबीस, उस चौबीस के अंदर आप क्या कर दोगे, जितना प्रत्येक संख्या में जोड़ा है उसको जोड़ दीजिए। तो चौबीस में जैसे ही आप तीन जोड़ते आपका आंसर सत्ताईस आ जाता, और ये हर जगह वैलिड है। तो आपको हर एग्जाम के अंदर अब ये वाला मेथड नहीं अपनाना है, ये तो बेसिक था आपको समझाने के लिए कि आखिर में जो ये चौबीस प्लस तीन करने पर सत्ताईस क्यों आ रहा है, ये इसलिए आ रहा है क्योंकि आपको पता है प्रत्येक संख्या में आप जोड़ोगे तो ऑब्वियसली बात है इधर जो आ रहा था वो इधर भी आएगा और वो कॉमन आ जाएगा, नीचे से कट जाएगा। इसलिए अल्टीमेटली क्या होगा, जो प्रत्येक संख्या सभी में जोड़ी जा रही है वही माध्य में जुड़ेगी, इसलिए ठीक है। तो आप लिख लीजिए कि यदि n संख्याओं का माध्य, n संख्याओं का माध्य, क्या यदि n संख्याओं का माध्य x है तो प्रत्येक संख्या में, प्रत्येक संख्या में स्मॉल a, ठीक है, a स्मॉल प्रत्येक संख्या में ए जोड़ने पर नया माध्य, नया माध्य क्या हो जाएगा? तो पहले माध्य था x और अभी क्या जोड़ा प्रत्येक संख्या में a, तो नया जो माध्य निकल कर आएगा वो x प्लस ए निकल करके आएगा। और ये जो x प्लस ए आया ये बहुत काम का है, एग्जाम के अंदर इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। इवन आपके एसएससी वगैरह में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपके आगे भी मैथमेटिक्स कहीं पर भी आप और एग्जाम देंगे वहां भी ये कॉन्सेप्ट काम आने वाला है। इसको नोट डाउन करिए, फिर जो है अपन आगे बढ़ते हैं और कुछ नया क्वेश्चंस को ट्राई करते हैं। इसको नोट डाउन करिए, फिर मैं आपको जो है और भी कुछ क्वेश्चन करवाता हूं और वो भी एक थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन मैं इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि पहले से आज जो है पीडीएफ ऐड नहीं की गई है, तो थोड़ा सा आपका समय लग रहा होगा, लेकिन और भी मजा आएगा आपको पढ़ने में। देखिए एक और क्वेश्चन करते हैं सिक्स नंबर पर, ये भी आपके ldc Exam में आ चुका है, ठीक है। दस प्रेक्षणों, कितने? दस प्रेक्षणों का माध्य, ठीक है, दस प्रेक्षणों का माध्य सोलह है, यानी कि दस अपन ने ऑब्जर्वेशंस किए या दस कोई भी वस्तुएं ले ली, दस संख्याएं ले ली, उनका क्या है, जो माध्य है वो सोलह है। जांच करने पर, जांच करने पर ज्ञात हुआ कि, ज्ञात हुआ कि, हुआ कि दो प्रेक्षण, दो प्रेक्षण आठ व सात के स्थान पर, आठ व सात के स्थान पर चार व छह, चार व छह गलती से, गलती से लिख दिए गए हैं, लिख दिए गए हैं, हैं। सही, सही माध्य है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, सही माध्य है। ऑप्शन नंबर ए आपके पास में है पंद्रह पॉइंट पांच, ऑप्शन नंबर बी है आपके पास में सोलह, ऑप्शन नंबर सी है आपके पास में सोलह पॉइंट पांच और ऑप्शन नंबर डी है आपके पास में सत्रह।
इस क्वेश्चन को भी अपन बिल्कुल बेसिक से पहले समझेंगे कि ये क्या है और फिर इसमें भी ट्रिक बता दी जाएगी। बेसिकली क्या हुआ कि 10 प्रेक्षण लिए थे, ठीक है, उन 10 प्रेक्षणों का अपन ने माध्य ज्ञात किया तो 16 आ चुका था, लेकिन जब वापस से रीचेक किया गया उस प्रेक्षणों को तो ये पाया गया कि हमें जहां पर 8 और 7 लिखना था उसकी जगह पर हमने क्या लिख दिया है, 4 व 6 जो है गलती से लिख दिए हैं। तो 4 और 6 लिखने से जो है प्रेक्षणों का जो माध्य आया है वो आया है 16। अगर हम 8 और 7 लिखेंगे तो फिर अलग आएगा रिजल्ट। तो देखिए क्या करेंगे भाई, दो ही प्रेक्षणों में गड़बड़ है, यानी 8 जो प्रेक्षण है उनमें तो कोई गड़बड़ है नहीं, तो 8 प्रेक्षणों के लिए अपन मान लेते हैं, देखो 8 प्रेक्षण, उनके लिए मैं एक शब्द यूज कर रहा हूं पी, ठीक है। तो 8 प्रेक्षण जो है उनको अपन 8 के 8 प्रेक्षणों को एक साथ लिख रहे हैं पी फॉर्मेट में, और बाकी के जो दो है उनकी अपन बात करेंगे। तो बेसिकली क्या हुआ होगा, तो देखो 8 प्रेक्षणों का योग प्लस ये 4 प्लस 6 लिख करके जब 10 का भाग दिया गया तब अपने पास कितना आया है, 16 आया है, ठीक है, यही हुआ है। अब देखो 4 और 6 कितना होता है 10, और इधर कितना हो जाएगा तो ए दस, ये सोलह इंटू दस एक सौ साठ, और इधर का 10 जो है इधर माइनस हो जाएगा, तो 8 प्रेक्षणों का जो योग निकल करके आ रहा है वो 150 निकल करके आ रहा है। यानी कि जो आपके पास में दो प्रेक्षण है जिनमें गड़बड़ी हुई, उनको अगर पहले वाले के अकॉर्डिंग देखें तो आपके जो बचे हुए 8 प्रेक्षण है उनका योग कितना आ गया, 150 आ गया। यानी जो दो प्रेक्षण थे 4 और 6, अब उनका अपन ने क्या कर दिया, खेल ही खत्म कर दिया, यानी उनको हटा दिया है। तो 8 संख्याओं का योग है 150। अब अपने पास में दो नई संख्याएं हैं भाई, 4 और 6 तो अब बढ़ चुकी है, हमें चाहिए थी 8 और 7। इसका मतलब अब क्या हो जाएगा, तो 8 संख्याओं का प्रेक्षण प्लस अब 8 प्लस 7 और डिवाइड तो वही 10 संख्याओं से ही होगा। 8 और 7 कितना होता है 15, और P की वैल्यू अपन निकाल चुके हैं, यानी 8 प्रेक्षणों का योग कितना है 150। तो 150 प्लस 8 और 7 15, डिवाइड कर देंगे किसका, 10 का, ठीक है, कितना आंसर आ जाएगा, तो 165 में 10 का भाग, 165 में 10 के भाग का मतलब है 16.5 आपका आंसर आएगा। कितना आंसर आएगा मेरे प्यारे दोस्तों, 16.5 आंसर आएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा।
ये तो एक तरीका हुआ, बिल्कुल बेसिक तरीका कि हम क्या करें कि पहले जो है आपके 10 प्रेक्षणों वाले कॉन्सेप्ट से इक्वल रख के माध्य निकालकर आठ संख्याओं का योग ज्ञात करें, फिर जो दो नई, जो भाई पुरानी वाली थी चार और छह जो गलतियों से लिखी थी, उनको अपन ने यहाँ क्या कर दिया है, उनके योग को हटा दिया है। दस देखो अपन ने माइनस कर दिया, इसका मतलब चार और छह अब हट चुकी है। तो अब आठ संख्याएं ही बची, कौन सी, आठ संख्याएं ही बची जिनका योग आ चुका है डेढ़ सौ। तो आठ संख्याओं का योग डेढ़ सौ और जो दो नई संख्या अपने को डालनी है वो कौन सी डालनी थी, सात और आठ, वो अपन ने डाली तो एक सौ पैंसठ आया, दस का भाग दिया, सोलह पॉइंट पांच आंसर आ गया। इसमें किसी को कोई तकलीफ नहीं होगी, है ना। तो एक बार इसको नोट डाउन करो, फिर मैं आपको इसके अंदर कुछ चीज दिखाता हूं। तो देखिए हम इसमें अब क्या कर सकते थे, ट्रिक क्या लगा सकते थे। मैं यहां पर अब जो है आपको ट्रिक बताता हूं। भाई अपन ने आठ और सात के स्थान पर, किसके, आठ व सात के स्थान पर क्या लिख दिया था, चार व छह लिख दिया था, है ना। तो आप ये बताइए कि इस योग के अंदर ही तो गड़बड़ हुई होगी, और योग के अंदर गड़बड़ कितनी हुई होगी। तो आठ और अगर सात लिखते तो आठ और सात का योग है पंद्रह, और चार और छह का योग कितना है दस। तो अपन दस तो ऑलरेडी जोड़ ही रहे थे, जोड़ना अपने को पंद्रह था, लेकिन दस तो अपन जोड़ ही रहे थे। अपन कितने कम जोड़ रहे थे, पांच ही तो कम जोड़ रहे थे। उस पांच का ही तो अब अपने को क्या करना है, माध्य की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। आपको क्या करना होता है ऐसे क्वेश्चन में, आपको जोड़ना जो संख्याएं थी भाई, जो संख्या आपको वहां रखनी थी प्रेक्षण के अंदर, उनका योग ज्ञात करो, और फिर जो आपने रखी है, आपने कौन सी रखी है, चार और छह रख दी है गलती से, तो चार और छह का योग ज्ञात करो। जो भी योग आएगा दोनों का, तो देखो कितना आ गया, पंद्रह और दस। इस पंद्रह और दस का आप क्या करोगे, अंतर निकालोगे। पंद्रह और दस का अंतर कितना आ रहा है, पांच। कितना अंतर आ रहा है, पांच। इस पांच के अंदर आप क्या करोगे, तो जितनी संख्याओं का आपने माध्य ज्ञात किया है उतनी ही संख्या का भाग दे दीजिए। तो दस प्रेक्षणों का माध्य था, इसका मतलब इस पांच के अंदर आप दस का भाग दे दीजिए। कितना आया, तो सीधे सीधे आ गया पॉइंट फाइव। इस पॉइंट फाइव जो आया है इसको आप क्या करिए, जो पुराना वाला आपका माध्य ऑलरेडी आ चुका था उसमें आप ऐड कर दीजिए। तो पॉइंट फाइव ऐड करोगे आप किसके अंदर, जो पहले आ रहा था माध्य, पहले कितना आ रहा था सोलह, तो सोलह के अंदर जैसे ही पॉइंट फाइव ऐड किया, बताइए माध्य कितना निकल कर आ गया, सोलह पॉइंट पांच। तो आप ऐसे भी कर सकते हो, सीधा सा एक लाइन में पहले वाले का योग करो, बाद वाले का योग करो, है ना भाई, उनका डिफरेंस निकालो, जो डिफरेंस आए उसमें संख्या का भाग दे दो, जो भी आंसर आएगा उसको पहले वाले माध्यम में ऐड कर दो, जो नया माध्य है वो निकल कर आपका आ जाएगा। या ये कह सकते हैं कि जो सही माध्य आना था, अगर आप आठ और पांच, आठ और सात रखते तो जो माध्य आना चाहिए था वो आपका सोलह पॉइंट पांच निकल कर आ जाएगा। तो ये जो है आपका अब ट्रिक है, अब इसको कोई थ्योरी फॉर्म में नहीं लिखवा सकता, इसलिए सीधे सीधे क्वेश्चन के माध्यम से मैंने समझा दिया है। आप इसको नोट डाउन कर लीजिए दोनों मेथड को, और यहीं पर जो है इसी के साथ में आपके माध्य से रिलेटेड जिस जिस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में बन सकते हैं वो मैंने आपको करवा दिए हैं। अब इसमें आपको केवल प्रैक्टिस करने की जरूरत है, ठीक है। तो आप प्रैक्टिस करिएगा, कोई क्वेश्चन नहीं होता है तो बेझिझक आप हमसे पूछ सकते हैं, आपके हर एक क्वेश्चन का जवाब दिया जाएगा, ठीक है। आज का सेशन कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगली क्लास के अंदर।